नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory adda पर स्वागत है। कैसे हो आप सभी? आप सभी के लिए बम्पर वैकेंसी निकलने वाली है आप सभी की रेलवे में ASSISTANT LOCO PILOT, जिसपे मेरा सिलेक्शन हो रखा है 2018 वाली वैकेंसी, जो सबसे लेटेस्ट वैकेंसी उसी को कहा जाएगा। इससे बाद इससे बाद तो कोई वैकेंसी आई नहीं है। तो 2018 की वैकेंसी में मेरा सिलेक्शन हो रखा है ASSISTANT LOCO PILOT के पोस्ट पे। मेरा जो मुझे जो जोन मिला था वो रांची जोन से था मेरा, क्योंकि रांची जोन से मैंने फॉर्म भरा था। और जो मुझे डिवीजन मिला था साउथ ईस्टर्न रेलवे का डिवीजन मिला था, वहाँ पर मेरा सिलेक्शन हुआ था। चक्रधरपुर करके एक जगह है, वहाँ पर मैंने आप सभी को ज्वाइनिंग लेटर भी दिखाया, आपने मेरी वीडियो देखी होगी मेरे चैनल पे, नहीं देखी तो जाकर चेकआउट कर सकते हो। साथ ही साथ मेरा ज्वाइनिंग लेटर मेरे टेलीग्राम पे भी पड़ा हुआ है, टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ पर मेरा ज्वाइनिंग लेटर भी वहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। एक्चुअली मैंने इसको ज्वाइन नहीं किया। तो आप सभी की भर्ती आने वाली ASSISTANT LOCO PILOT के पद पे, जिस पोस्ट में सिलेक्शन हुआ, मगर इस बार थोड़ा सा चेंजेस हो रखा है। अगर उस बार भी ये चेंजेस हो जाता तो शायद काफी बच्चे बाहर हो जाते, मगर उस बार भी मैं बाहर नहीं होता क्योंकि उस, उस क्वालिफिकेशन को भी मैं क्वालिफाइड कर रहा था। मगर इस बार क्वालिफिकेशन में थोड़ा चेंजेस आया। वैकेंसी कितनी आ रही है मैंने आप सभी को बताए रखा उस पर थंबनेल में, लगभग 26,000 की वैकेंसी। देखिए हमारे 2018 के समय में भी ये भर्ती ऐसे ही आई थी, 26,000 के लमसम में वैकेंसी आई हुई थी, ठीक है। उसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस है, मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा, मगर आज की वीडियो में आप सभी को मैं क्वालिफिकेशन से रूबरू कराना चाहता हूँ। आप 10वीं पास हो, जरूर देखो इस वीडियो को, क्योंकि जरूरी इसलिए है क्योंकि 10वीं ही केवल नहीं चाहिए, क्योंकि मेरा सिलेक्शन केवल 10वीं पे नहीं हुआ था, इसके साथ मेरी एक एडिशनल क्वालिफिकेशन थी जो आईटीआई होती है। मगर इस बार आईटीआई के साथ साथ एक और क्वालिफिकेशन जोड़ दी गई है। अगर आप देखोगे यहाँ पर लिखा है कि यहाँ पर लिखा है matriculation plus pass plus ITI in specific trade. कुछ ट्रेड होते हैं, जैसे मेरा जो ट्रेड था मैकेनिक मोटर व्हीकल था, इसको एमएमवी कहते हैं। इसी में ट्रैक्टर मैकेनिक, डीजल मैकेनिक और बहुत सारे रेफ्रिजरेटर वाले होते हैं, और टूल एंड डाइस वाले होते हैं, ड्राफ्टमैन होते हैं, बहुत सारे जो ट्रेड्स होते हैं जो एलिजिबल होते हैं वो ट्रेड्स को जोड़ा गया। और उसके साथ यहाँ पर लिखा हुआ है एक्ट अप्रेंटिसशिप। अब देखिए, अब यहाँ पर जो स्लैश लगा हुआ है ना, अब इससे को डाउट एक ये क्रिएट हो रहा है कि ये दोनों ही चाहिए हो, क्योंकि देखो केवल अप्रेंटिसशिप से सिलेक्शन नहीं होता, क्योंकि अप्रेंटिसशिप तभी हो सकती है जब आपके पास आपने आईटीआई कर रखी हो। तो यहाँ पर ये एक जो एडिशनल चीज है, ये सबसे बड़ा बदलाव है और इसकी वजह से काफी बच्चे फेल होने वाले हैं, क्योंकि अप्रेंटिसशिप कोई करता नहीं है। आज आप सभी को पता है, सब आईटीआई करने के बाद किसी का यहाँ कहीं का काम कर लिया, अप्रेंटिसशिप कोई नहीं करता। और अप्रेंटिसशिप भी तरीके से होती है। मैंने जो अप्रेंटिसशिप कर रखा है, मैंने बहुत आर्मी से अप्रेंटिसशिप कर रखा है, ठीक है। यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप है लोग करते ही नहीं है, तो इसकी वजह से काफी कम कॉम्पिटिशन होने वाला है, ये सबसे बड़ा बदलाव था। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो डिप्लोमा इन मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल, ये तो सारी चीजें पिछली बार भी डिप्लोमा था, अभी मैं आपको क्वालिफिकेशन दिखाऊंगा, पिछली बार की दिखाऊंगा, अभी मैं लेटेस्ट आप सभी को दिखा रहा हूँ। Diploma in mechanical electrical electronics automobile engineering in life of ITI, ठीक है।
ये समझ लो कि आप सभी को अगर इस चैनल से जुड़ जाओगे ना आप सभी, तो मैं आपको ऐसी गाइडेंस देने वाला हूँ, ऐसी मेंटरशिप देने वाला हूँ। आपको पता है मेरा आईटीबीपी में सिलेक्शन हो रखा, मेरा कई जगह सिलेक्शन हो रखा, और अभी देखा आपने आईटीबीपी वाले बच्चों को मैंने गाइडेंस दी, उनका सिलेक्शन हो रखा। बीएसएफ, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, उन बच्चों को मैंने गाइडेंस दी, उनका सिलेक्शन होगा। आप जाके देखो चैनल पे एक बार चेकआउट करो और पता करो बच्चों से, कमेंट बॉक्स देखो। उसके साथ साथ अब मैं सोच रहा हूँ कि आप सभी को इसके लिए भी गाइडेंस दूँ, क्योंकि मार्केट में जो आज इस समय जो बिजनेस चल रहा है ना, वो बहुत जोरों शोरों से चल रहा है। किसी को किसी ने कोई एग्जाम क्लियर कर नहीं रखा है, बस मैं करा दूंगा, मैं सिलेक्शन करा दूंगा, मेरा कोर्स ले लो, मेरा ये कर लो, मेरा वो कर लो। भाई जब, जब सिलेक्शन लोगे, जब उस रास्ते से गुजरोगे, तभी तो पता चलेगा कि वहां पर क्या-क्या चीजें होती हैं, कैसे होती हैं। केवल बोलने से या फिर ऐसे करने से एक्सपीरियंस नहीं आता। जब तक आप उस काम को करोगे नहीं, लोहार का हथौड़ा चलाने का तरीका लोहार को ही पता है। आप जब वहां काम करोगे तभी आप सीख पाओगे, कोई आपको दूर से देखने से आपको सीख नहीं सकते। तो मैं इस रास्ते से गुजरा हूं, मेरा सिलेक्शन हो रखा है, मैंने सारे C B T one, C B T two, उसमें टेक्निकल, फिर उसके बाद आप सभी का साइको, फिर मेडिकल, डीवी, मैंने सब कुछ क्वालिफाई कर रखा है। तो मुझे सब कुछ नॉलेज है इसके बारे में। जो, जो है बात है, जो प्राउडली कहूँगा, मुझे है, मैंने एग्जाम क्लियर रखा है, मेरे पास ज्वाइनिंग लेटर है। अगर है किसी और के पास ज्वाइनिंग लेटर तो आप उससे बात करो जरूर, मगर ऐसे वैसे के चक्कर में मत ना, नहीं तो भाई ना मेंटरशिप मिल जाएगी, ना गाइडेंस मिलेगी, ना कुछ मिलेगा, पूरा एग्जाम चौपट हो जाएगा, सिलेक्शन भी नहीं होगा, उसके बाद कोई पूछेगा भी नहीं आपको। जिनका सिलेक्शन हो जाएगा उनकी फोटो चिपका देंगे। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो उन्होंने ट्रेड के बारे में बता रखा है कि ट्रेड क्या क्या हो सकते हैं। फिटर, इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, क्या है, millwright, maintenance mechanic, mechanic radio and TV, electronics mechanic, mechanic motor vehicle, ये मेरा वाला ट्रेड था, मैकेनिक मोटर व्हीकल, इसको एमएमवी भी कहते हैं। Wireman, tractor mechanic, armature coil winder, mechanic diesel mechanic मैंने आपको बता रखा है, ये एक साल का होता है। Heat engine, turner, machinist, refrigerator and AC, ये भी मैंने आपको पहले बता रखा है, ठीक है। यहाँ पर नोट में लिखा हुआ है combination of various stream of trade of engineering discipline from the recognized institute in lieu of ITI will be allowed. अगर आपका जो मतलब इस तरह जो ट्रेड है, अगर आपका है आईटीआई के समकक्ष है तो आप हो सकता है अलाउ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ ये भी बोला गया है डिग्री इन इंजीनियरिंग, बीटेक पिछली बार भी अलाउ था और इस बार भी अलाउ है। मैं पिछली बार की भी क्वालिफिकेशन आपको दिखाऊंगा। Degree in engineering discipline as above the also be acceptable, accept वो भी करेंगे, ठीक है। वो सारी चीजें मतलब कि सब कुछ है। अगर मैं आपको पिछले साल की क्वालिफिकेशन दिखाऊं, जो पिछले साल की क्वालिफिकेशन थी वो अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैं आपको दिखाता हूं, स्टार्टिंग में दिखाता हूं कहाँ गई। अगर आप पिछले साल की क्वालिफिकेशन देखो तो पिछले साल में आप सभी का मैट्रिकुलेशन मांगा था, उसके साथ एसएससी सीनियर सेकेंडरी लेवल करके होता है, ITI from the recognized institute of NCVT SCVT, NCVT मतलब होता है नेशनल और एससीवीटी मतलब स्टेट से रिलेटेड होता है, ठीक है। इन ट्रेड ऑफ क्या लिखा है, armature and coil winder, electrician, electronic mechanic, fitter, heat engine, instrument mechanic, machinist, mechanic diesel, mechanic motor vehicle, जो मेरा ट्रेड है wheelwright, maintenance mechanic, mechanic radio TV, refrigerator and radio conditioning, ठीक है। उसके बाद mechanic, tractor mechanic, turner, wireman, ठीक है, ये आप सभी का। अब उसके साथ देखिए आप सभी का यहाँ पर कहीं पर भी अप्रेंटिस का जिक्र नहीं किया गया था। पिछले साल अप्रेंटिस का कोई जिक्र नहीं किया गया और इस साल अप्रेंटिस का जिक्र कर दिया। आप देखो कहीं पर भी अप्रेंटिस का जिक्र किया गया, यहाँ पर देखा करें, यहाँ पर आप सभी का लिखा है और में, और में क्या लिखा हुआ है, matriculation SSC plus course completed act apprenticeship in the trade maintain above, या फिर आपके पास ये अप्रेंटिसशिप या में लिखा हुआ है, मगर इस बार आपने देखा या में नहीं लिखा हुआ है। या फिर आपके पास लिखा हुआ है तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर आपने डिग्री कर रखी हो, ये चीज रखा है। अगर आपको विश्वास नहीं होता तो ये क्वालिफिकेशन आप सभी के देखेंगे तो ASSISTANT LOCO PILOT यहाँ पर लिखा हुआ है इलेक्ट्रिकल, और यहाँ पर मैकेनिकल में अगर आप देखेंगे तो मैकेनिकल का भी दोनों दोनों तरह से आप सभी का क्वालिफिकेशन लगभग लगभग सेम क्वालिफिकेशन हो जाती है। यहाँ पर डिप्लोमा डिग्री दोनों क्वालिफिकेशन। तो ये एक बदलाव हुआ है बहुत बड़ा, और इस बदलाव की वजह से जो वैकेंसी आने वाली वैकेंसी आएगी बम्पर भर्ती आएगी, ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं, आप इस पर बिल्कुल गांठ बांध लो कि वैकेंसी आप सभी की बहुत जल्दी आने वाली है। क्योंकि ये जो ऑफिशियल नोटिस अगर आपने देखा ना अभी ना, ये जो अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपने देखा, ये आपको कल ग्यारह तारीख की ग्यारह तारीख को ऑफिशियल वेबसाइट पे आ रखा है। ग्यारह तारीख की ऑफिशियल वेबसाइट पे अगर आप देखोगे ग्यारह बारह, ग्यारह दिसंबर को, यानी कि जो कल थी ग्यारह बारह। और इस नोटिफिकेशन निकालने का मतलब सीधी सी बात है कि भर्ती की तैयारी हो रही है। और आपको देखिए मैं आपको मेंटरशिप दूंगा, अगर आप मेरी बात पे विश्वास करोगे, मैं डेफिनेटली बता रहा हूँ आपका एक रुपये खर्चा नहीं होगा। और आपको अच्छा, आपको कोई दस हजार का कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, आपको कोई बीस हजार का कोर्स लेने की जरूरत नहीं है, आपको कोई, कोई किसी और के पास नहीं जाने की जरूरत है। वो सब आप सभी को बेवकूफ बनाने वाला है। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी आप सभी से लेता हूँ, हंड्रेड परसेंट वो गारंटी, वो आप सबको केवल बेवकूफ बनाएंगे, उसके अलावा कुछ नहीं है। मैंने बिना कोचिंग के, बिना कोचिंग के ASSISTANT LOCO PILOT का एग्जामिनेशन निकाला है। कोई सत्रह हजार फीस नहीं देने की जरूरत है, कोई पांच हजार फीस देने की जरूरत नहीं है। बिना एग्जाम, बिना उसके कोचिंग के मैंने साइको निकाला है। मेरे नंबर काफी अच्छे आए थे, साढ़े बाईस नंबर हाईएस्ट थे मेरे, साढ़े बाईस नंबर थे, ठीक है। मेरे सीबीटी वन निकाला, सीबीटी टू में मैंने टेक्निकल निकाला, कोई भी कोचिंग नहीं की, बिना कोचिंग के। ऐसा भी नहीं था कि मैं पढ़ने में बहुत तेज था, सब था मेरी तैयारी, मेरी गाइडेंस थी, जो मैंने अपने आप को गाइड किया, खुद से जो गाइड किया अपने आप को। उस समय यूट्यूब भी इतना ज़्यादा नहीं, दो हज़ार अठारह में कहाँ इतना ज़्यादा यूट्यूब था कि यूट्यूब पे कोई गाइडेंस दे रहा हो, नहीं था उतना ज़्यादा। मैंने खुद से अपने आप को गाइड किया और मैं वही चीज़ आपके अंदर भरना चाहता हूँ। देखिए पैसा बहुत ज़रूरी होता है, अगर, अगर आप उसको सेव कर पाओ तो बहुत बड़ी बात होती है। आपके परिवार वाले भी सोचेंगे कि मेरा लड़का दस हज़ार रुपये कोर्स ले रहा मैं, और अगर मान लीजिए बाई चांस डूब गया तब क्या करोगे आप? तो तरीका ऐसा निकालो जिसमें इन्वेस्टमेंट कम हो, फायदा ज़्यादा हो, और वो चीज़ मैं आप सभी को प्रोवाइड करने वाला हूँ। अब पूरी ऐसी गाइडेंस होगी ना, ऐसा मैं तरीका आप सभी को बताऊंगा ना पढ़ने का, और ऐसे सब कुछ बताऊंगा कि आप सभी एकदम देखते रह जाओ कि हाँ यार ये तरीके से अगर मैं करूँ तो मेरे सफलता मिल सकती है। और मैंने वो हासिल किया है भाई, कोई कोई छुपाने वाली बात नहीं है या कोई भी झूठ बोलने वाली बात नहीं है, सारी चीजें लाइव है, प्रूफ है, यूट्यूब पे वीडियो है, ज्वाइनिंग लेटर सब कुछ है आप सभी के सामने।
सब कुछ है। मैं तो आपको सी बी टी वन का क्वालिफाई का, सी बी टू का क्वालिफाई का, साइको क्वालिफाई का, सभी का मेरे पास एडमिट कार्ड रखा हुआ है, मैं सारे डॉक्यूमेंट अपने पास रखा हुआ हूँ। इस तरह मैंने आई टी बी पी का भी दिखाया था बच्चों को अपना ज्वाइन लेटर में, तो वहाँ तो, तो सिलेक्टेड ही था, सब कुछ था दिखाया। मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो अभी से तैयारी करने की जरूरत पड़ेगी, अभी से। देखिए मैथमेटिक्स मैं पंद्रह तारीख से मैथमेटिक्स में शुरू कर रहा हूँ। मैथमेटिक्स अगर आपको पढ़ना है तो मैथमेटिक्स आप पढ़ सकते हो मात्र दस रुपये में। मैं पूरी जो आपकी मैथमेटिक्स आने वाली इस एग्जामिनेशन में, जो सी बी टी वन में रहेगी और सी बी टी टू में जो मैथमेटिक्स रहेगी, उस पूरी मैथमेटिक्स को मैं कवर करने वाला हूँ, ठीक है, जो आपकी एग्जामिनेशन के लिए रहेगी। हल्की फुल्की रहती है, ज़्यादा हार्ड नहीं रहती, वो सब कवर करने वाला हूँ, ठीक है। आपको जीएस का भी मिल जाएगा, बहुत सारी हमारे चैनल पे बहुत सारी चीज़ें जो जीएस आप पढ़ना चाहते हो किसी एग्जामिनेशन के लिए, वो भी मिल जाएगा आपसे। ओवरऑल सारी चीज़ें इस चैनल पे होने वाली हैं, बस आपको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। मैं आपको फ्री कंटेंट प्रोवाइड करूँगा, कम से कम दाम पे अच्छा से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करूँगा और आपको सिलेक्शन दिलाऊंगा। और इस चैनल से सिलेक्शन हुआ है इस बात के प्रूफ आप देख लो, बच्चों से पूछो जाके जो इस चैनल से जुड़े हुए हैं, जो सिलेक्ट हो रखे हैं। मैं आपको और भी इंटरव्यू, अभी आपने देखा इंटरव्यू काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं, मेरी मेंटरशिप, मेरी गाइडेंस की वजह से बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिला है। बस आपका सपोर्ट चाहिए, बाकी मैं आप सभी के लिए हूँ, ठीक है। वैकेंसी के लिए आप सभी तैयार हो जाए, छब्बीस हज़ार वैकेंसी लगभग लगभग बीस पच्चीस हज़ार तो छब्बीस हज़ार तो, तो आने, बीस हज़ार प्लस तो वैकेंसी आप सभी को देखने को मिलने वाली है, ठीक है। चलिए फिर अभी के लिए जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.